हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel inside all. मेरा नाम ललित है और आज हम एक लैपटॉप का जो कीबोर्ड होता है उसमें शिफ्ट की वर्क नहीं करा, तो उसी के बारे में हम देखेंगे कि इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आप जैसे देख पा रहे हैं मैं स्क्रीन के ऊपर टाइप कर रहा हूँ शिफ्ट दबाकर, लेकिन ये मेरा जो लेटर है एल वो कैपिटल में नहीं आ रहा। दोनों साइड का शिफ्ट दबाकर आपको मैं चेक करवा देता हूँ। ये भी शिफ्ट वाला बटन है, लेकिन यहाँ पे भी सेम ही प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी जो हमारा वर्ड है वो कैपिटल में नहीं जा रहा। तो ये इसमें काफ़ी बड़ी परेशानी आ गई है। मतलब हमें इसको यूज़ करने के लिए ये शिफ्ट की की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ये शिफ्ट की वर्क नहीं कर रहा। तो दोस्तों आज हम इसको देखेंगे, इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे कि ये कैसे ठीक हो सकता है। तो चलिए इसके आगे आपको मैं सारा स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। सबसे पहले आपको इसके जो स्क्रूज़ हैं उनको ओपन करना होगा। तो ऑन बॉडी आपको ये चार तीन स्क्रू चार स्क्रू नज़र आ रहे हैं जो ये चार स्क्रूज़, तो इनको हमें पहले रिमूव कर लेना है। लेकिन ये सिर्फ चार स्क्रू नहीं है, ये जो आपको पट्टी सी नज़र आ रही है इनकी लैपटॉप का जो होल्डर है जिसके ऊपर हम रखते हैं, इसके नीचे भी स्क्रूज़ होते हैं। तो वैसे देखने में तो पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे स्क्रूज़ हैं, लेकिन आपको इसको भी निकालना पड़ेगा, इसके नीचे भी स्क्रूज़ होंगे। तो पहले मैं आपको ये फोर स्क्रूज है उनको रिमूव कर देता हूँ और उसके बाद जो नीचे वाले स्क्रूज़ हैं उनको भी रिमूव करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो पट्टी है इसकी निकाल ली मैंने, सेम दूसरी भी निकाल ली थी। तो चार स्क्रूज़ आपके जो हैं वो एक साइड है और तीन स्क्रूज़ वो एक साइड है। तो ये जो स्क्रूज़ है हमें ये निकालने पड़ेंगे, तभी हम इसका जो बैक कवर है उसको हम निकाल पाएंगे। तो निकालते समय ये स्क्रूज़ को आप केयरफुली रख लें। तो जब भी आप बॉडी को निकालें तो सबसे पहले कोई मेटल का पीस ना लें, हो सके तो कोई प्लास्टिक का, जैसे मैंने कार्ड यूज़ किया यहाँ पे, तो आप भी कार्ड का यूज़ करें ताकि जो लैपटॉप है उसमें कोई डैमेज ना आए, क्योंकि इसके अंदर वायर्स हैं और काफ़ी सेंसिटिव पार्ट्स होते हैं। तो अगर आप ध्यान से नहीं यूज़ करेंगे तो ये स्क्रैचेस तो आएंगे ही, ऊपर से ये ख़राब भी हो सकता है। तो केयरफुली ओपन कर लें, जैसे मैंने इसको ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको इसकी लैपटॉप की जो बैटरी है उसको हमने पहले रिमूव कर लेना है। इसका कारण ये है कि इसका जो कीबोर्ड है उसका जो कनेक्टर होता है वो इस बैटरी के नीचे ही है। तो सबसे पहले हम इसको रिमूव कर लेंगे। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपको ऐसी वीडियो लेके आता रहूँगा इन फ्यूचर में, और चैनल को सपोर्ट कर दें, लाइक सब्सक्राइब भी कर दें। तो अब मैं इसकी बैटरी को रिमूव करूँगा। रिमूव करने के बाद इसके नीचे जो आ, इसके जो कनेक्टर हैं उनको भी हम रिमूव करेंगे। तो ये देखिए इसकी बैटरी जो है मैंने रिमूव कर ली है।
इसमें दोस्तों बड़ी प्रॉब्लम एक ये भी है कि इसमें बायोस के लिए कोई सेल नहीं दिया गया, तो आपको ऑन करते वक्त इसमें कुछ परेशानी आ सकती है। तो घबराइए ना, इसको चार्जिंग पे लगा के आप ऑन कर लें, ऑन हो जाएगा। मैं इसके कनेक्टर को बारी बारी उतार रहा हूँ। सबसे पहले ऊपर का कनेक्टर जो है उसको मैंने रिमूव कर लिया और सेकंड टाइम ये कीबोर्ड वाला जो है अपना कनेक्टर, इसको भी रिमूव कर लिया। सम टाइम होता क्या है कि कोई मॉइस्चर की वजह से या फिर कोई डस्ट की वजह से कनेक्टर जो है अच्छी तरह से काम नहीं करते, तो इसमें ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो बेसिकली ये प्रॉब्लम आती है कभी-कभी, लेकिन श्योरिटी नहीं है कि इसी के कारण हो, लेकिन फिर भी हमारे पास ये एक ऑप्शन है, तो हम इसको अच्छी तरह क्लीन कर लेंगे दोनों कनेक्टर को। आईपीए के साथ आ, कोई कॉटन का कपड़ा ले लें, मैंने यहाँ पे रुमाल यूज़ किया है, तो आप कॉटन का कपड़ा कोई लेके उसमें आईपीए लगाकर अल्कोहल सोल्यूशन लगाकर इसको अच्छी तरह क्लीन कर लें। क्लीन करने के बाद आप जेंटली इसको क्लीन करें, कोई ज़्यादा फोर्सफुली ना करें क्योंकि ये काफ़ी डेलिकेट होते हैं तो ब्रेक भी हो सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे कनेक्टर को क्लीन कर लिया है, अब इसको दोबारा मैं सेम स्लॉट में लगाऊंगा। तो लगाते वक्त भी आपने केयरफुली रखना है इसको, क्योंकि अगर आप लाइन टू लाइन ना कनेक्ट करेंगे तो भी कीबोर्ड नहीं चलेगा। तो इसको ध्यान से लगाएं, हल्के हाथों से इसका जो पिन है उसको प्रेस कर दें तो ये अटैच हो जाएगा। अटैच करने के बाद दोस्तों आपको इसका जो फ़ैन है लेना है, क्योंकि हम रोज़ रोज़ इसको ओपन तो करेंगे नहीं, अगर हमने आज किया ही है तो अच्छी तरह क्लीन कर लें, बिकॉज़ इसमें भी काफ़ी डस्ट आती है। कुछ लैपटॉप्स में हीटिंग की इशू आता है तो वो इसको क्लीन करने के साथ दूर हो सकता है, तो अच्छी तरह क्लीन कर लें ताकि इसमें जो डस्ट है वो निकल जाए। तो मैं इसका जो बाकी साइड है इसको भी क्लीन करना हूँ, क्योंकि आज अगर ओपन हुआ ही है ये लैपटॉप तो इसको अच्छी तरह हम क्लीन कर लें हल्के हाथों के साथ, कोई ज़्यादा आपने इसके ऊपर फोर्स नहीं लगानी है। तो मैं इसका जो बैटरी है उसको दोबारा सेम जैसे निकाला था वैसे का वैसे ही लगा दूंगा। बैटरी को केयरफुली लगा दें और उसके बाद इसके जो तीन स्क्रूज़ हैं उनको वैसे ही हमने रिमूव कर लेना है। रिमूव कर लिया था, अब दोबारा लगा देना है सेम वैसे ही। तो रिमूव करने के बाद अगर हम इसको लगाएंगे तो सेम स्लॉट के ऊपर लगा दें और बैटरी का कनेक्टर एक बार अच्छी तरह प्रेस कर लें ताकि इसमें कोई प्ले ना रहे। तो बैटरी के मैंने इसको अच्छी तरह कनेक्ट कर दिया है। तो चलिए अब इसको हम ऑन करते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों मैंने लैपटॉप को ऑन कर लिया है। तो जैसे कि यहाँ पे पहले शिफ्ट की जो बटन वर्क नहीं कर रहा था, अब देखिए अब मैं प्रेस करूँगा तो ये वर्क करने लगेगा। ये देखिए अब मेरा जो एल है वो कैपिटल में आ रहा है, पहले एल कैपिटल में नहीं आ रहा था। तो जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है दोस्तों। इसी तरह आप हो। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। आपने वीडियो एंड तक देखा उसके लिए धन्यवाद।